हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ मेरे चैनल designer Rajani पर। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही प्यारा सा ब्यूटीफुल सा ब्लाउज डिज़ाइन जो कि काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप ना करें। अगर आप भी कुछ डिफरेंट नेक डिज़ाइन पहनना चाहते हैं तो ये न्यू डिज़ाइन आप ज़रूर ट्राई करिए, क्योंकि लुक भी काफ़ी अच्छा आता है और फिटिंग भी एकदम परफेक्ट आती है। इस वाली ब्लाउज डिज़ाइन पर आप सबने इंस्टाग्राम पर बहुत सारा प्यार और सपोर्ट दिया, उसके लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। I hope यहाँ पे भी मुझे लॉन्ग वीडियो पर इतना ही प्यार और सपोर्ट करोगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये ब्लाउज डिज़ाइन बत्तीस से लेकर अड़तीस तक की साइज में आप सेम बना सकते हैं, बस आपको चेस्ट और नेक की साइज के अकॉर्डिंग आपको इसको बनाना है। तो फ्रेंड्स, हमें जो मार्किंग करनी है वो लाइनिंग फैब्रिक पर करनी है। ये हमारा फोल्डिंग पार्ट है और ये हमारा ओपन पार्ट है। मेन फैब्रिक पर हम बाद में कट करेंगे। सबसे पहले लाइनिंग फैब्रिक पर इसकी मार्किंग करेंगे। फोल्डिंग साइड से हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमें नीचे की साइड एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है, जिससे कि एक्स्ट्रा फैब्रिक कट हो जाएगा। और यहाँ से हमें blouse की लेंथ लेनी है। जितनी भी आपकी blouse की लेंथ है उसमें आपको वन प्लस लेना है। जैसे मेरे blouse की लेंथ है चौदह इंच, तो इसमें वन प्लस मैं एक्स्ट्रा लूँगी। तो मैं टोटल मार्किंग पंद्रह इंच पे करूँगी और इसे भी हमें स्ट्रेट लाइन से ड्रॉ कर लेना है। तो ये हमारी blouse की लेंथ हो गई। अब हमें शोल्डर को मार्क करना है। जितनी भी आपका शोल्डर साइज है वो आपको यहाँ पे मार्क कर लेना है। तो मेरे शोल्डर साइज है वो छः इंच है। अब हमें नेक की चौड़ाई के अनुसार शोल्डर को डाउन करना है। अगर आपकी नेक की विड्थ है वो कम है तो आपको शोल्डर को ज़्यादा डाउन करना है, और अगर चौड़ाई ज़्यादा है तो शोल्डर को कम डाउन करना है। तो मैंने जो नेक की चौड़ाई ली है वो तीन इंच रखी है। आप नॉर्मल ढाई इंच भी रख सकते हैं, इसे ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हाफ इंच ही डाउन करूँगी शोल्डर को और इस तरह से इसको मार्क कर लूँगी। अब हमें आर्मोल की लंबाई लेनी है। तो आर्मोल की लंबाई Simple तरीके से आपको चेस्ट का साइज है उसको आपको सिक्स से डिवाइड करना है। तो मेरा चेस्ट का साइज है छत्तीस इंच, छत्तीस को छः से डिवाइड करूँगी तो छः इंच आएगा। तो छः पे मैं मार्क कर दूँगी इस तरह से, और इसको भी हमें इस तरह से स्ट्रेट लाइन से ड्रॉ कर लेना है। यहाँ पे हमें छः साइज ली है, यहाँ पे भी हमें छः इंच पे मार्क करके सीधा ड्रॉ कर देना है। अब हमें आर्मोल की गोलाई लेनी है। तो बैक पार्ट में आर्मोल की गोलाई वन इंच लेते हैं। तो मैं यहाँ पे पॉइंट से वन इंच पर मार्क कर दूंगी इस तरह।
इसकी शेप हम बाद में देंगे, पहले चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो जितनी भी आपकी चेस्ट है उसका आपको फोर्थ पार्ट लेना है। तो मेरी चेस्ट साइज़ है वो छत्तीस इंच है, तो उसका फोर्थ पार्ट होगा नौ इंच। तो मैं यहाँ पे नौ इंच पे टोटल मार्किंग करूँगी इस लाइन पे, इस तरह। प्लस इसमें दो इंच की लूजिंग ऐड करूँगी। आप डेढ़ भी रख सकते हैं लूजिंग या वन भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं यहाँ पे दो इंच की लूजिंग ऐड करूँगी तो टोटल मार्किंग ग्यारह पे हो जाएगी। इसी तरह सेम हमें कमर का भी मार्किंग करनी है। कमर का फोर्थ पार्ट लेना है तो जितनी भी आपकी कमर है उसका फोर्थ पार्ट लेना है। मेरी जो कमर है वो बत्तीस इंच है, तो बत्तीस का फोर्थ पार्ट में आठ इंच पे मार्क करूँगी इस तरह से। प्लस इसमें भी हमें दो इंच की लूजिंग ऐड करना है, तो इस तरह से दो इंच पे मार्क कर देना है। तो यहाँ पे टोटल टेन हो गया। अब हमें इनको आपस में मिला देना है। अब हमें आर्मोल की गोलाई देनी है वन इंच पे, तो इस तरह से हमें बिल्कुल शेप से आर्मोल को ड्रॉ करना है। ये हमारी चेस्ट और लेंथ की मार्किंग कंप्लीट हो गई। अब हमें नेक की डिज़ाइन ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले हमें नीचे की साइड यहाँ से साढ़े तीन इंच पे एक मार्क करना है लाइन से, और यही साढ़े तीन इंच पे हम पीछे की साइड भी मार्क कर देंगे इस तरह से, और इस लाइन को सीधा करके मिला देंगे। ये हमारी पट्टी हो गई नीचे की, वो हमें अलग से कट करना है। अब हमें blouse की नेक की लेंथ लेनी है। तो जितनी भी आपको नेक की लेंथ लेनी है आप रख सकते हैं, बड़ी या छोटी साइज में। तो मैं यहाँ पे नेक की लेंथ है वो साढ़े आठ इंच रखूँगी और नेक की विड्थ है नीचे से साढ़े तीन इंच पे मार्क करूँगी और इस तरह से एक बॉक्स बना लूँगी। अब हमें इसमें नेक का शेप ड्रॉ करना है। तो बिल्कुल फिनिशिंग से आप नेक का शेप ड्रॉ कर सकते हैं, आप गोल शेप में भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पान शेप में ड्रॉ करूँगी बिल्कुल फिनिशिंग से, देख सकते हैं आप। पिछले वाली वीडियो में मैंने इसको गोल शेप दिया था, इस वाले वीडियो में मैं पान शेप ऐड करूँगी। यहाँ पे मैं पौने चार इंच पे एक मार्क करूँगी और इस मार्क को इस तरह से इससे मिला दूँगी, थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए। तो ये हमारी नेक की मार्किंग कंप्लीट हो गई। इस तरह से सेट करते हुए हमें इसको मार्क कर देना है बिल्कुल। यहाँ पे हमें जो विड्थ ली है वो तीन इंच की थी, लेकिन हमने ढाई इंच पे इसको टोटल कर दिया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं।
अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर फॉलो करें। साथ ही हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो करें ताकि शॉर्ट्स वीडियो आपको वहाँ पे मिल सके। तो एक cutting कंप्लीट हो गई। सेम ऐसे ही हमें मेन फैब्रिक पर भी इसको कट कर लेना है। मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ कितना प्यारा लुक आएगा इसका। आप इसको बैक हुक में भी बना सकते हैं, पर मैंने फ्रंट हुक में बनाया है तो सेम डिज़ाइन ऐसे ही रहेगा। तो इसकी cutting स्टार्ट करते हैं। यहाँ से सबसे पहले आपको इसको कट कर लेना है, दोनों को अलग कर लेंगे इस तरह से। अब हमें इस पार्ट को मेन फैब्रिक को सीधा रखना है और लाइनिंग फैब्रिक को इसके ऊपर सेट करना है इस तरह से दोनों को। और इस तरह से हमें इसके कॉर्नर पर एक मार्क कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे हमें डोरी अटैच करनी है तो डोरी के लिए हमें पहले मार्क कर लेना है। दोनों तरफ हमें डोरी अटैच करनी है। अब हमें यहाँ पे इसको स्टिच करना है। अब हमें इसके ऊपर हाफ इंच के गैप में इसके नेक को स्टिच करना है। तो इस तरह से हाफ इंच का गैप छोड़ते हुए हमें इसको नेक को स्टिच करना है। और यहाँ पे कॉर्नर पे हमें ये डोरी अटैच करनी है, जहाँ पे हमने मार्क किया था, बिल्कुल वहाँ पे रख के इसको लॉक कर देंगे दो बार, ताकि डोरी बाहर की तरफ या इधर उधर ना खिसके। और नीचे की साइड हमें ऐसे स्टिच लगा लेनी है। अब हमें इसके बीच में छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं ताकि फिनिशिंग अच्छी आए। अब इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसके नेक पर एक स्टिच और लगा लेंगे अस्तर फैब्रिक के ऊपर। जहाँ तक स्टिच लगे वहाँ तक हमें स्टिच लगाना है, बिल्कुल ऐसे सेट करते हुए, क्योंकि इससे फिनिशिंग अच्छी आती है फोल्ड करने के बाद। तो जहाँ तक हो सके वहाँ तक हमें स्टिच करना है। तो stitching कंप्लीट हो गई। अब हम इसको धागे को कट कर लेंगे और इस तरह से देख सकते हो आप। अब हमें इसके ऊपर प्रेस कर लेना है ताकि फिनिशिंग और भी अच्छी दिखेगी। यहाँ पे हमें इसके ऊपर टक्स लगाना है, तो इस तरह से फोल्ड करके मैं छोटा सा टक्स लगाऊंगी। तो इस तरह से हमें इसको स्टिच कर लेना है। सेम इसी तरह हमें इसके दोनों पार्ट को स्टिच करना है। तो मैंने दोनों पार्ट को रेडी कर लिया है। इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें यहाँ पे कट कर लेना है इस तरह से।
अब यहाँ पे इसकी डोरी के फुंदे लगाने हैं। तो मैं यहाँ पे Simple फुंदे लगाऊंगी। दोनों पार्ट की डोरियों के हमें इसी तरीके से फुंदे लगाकर इनको रेडी करना है। और इनको इस तरह से फोल्ड करके बाहर निकाल लेना है दोनों को। तो ये हमारी डोरी भी रेडी हो गई। अब हमें इसके नीचे की पट्टी को स्टिच करना है। तो जो हमारी नीचे की पट्टी कट की है उसको हमें इस तरह से रखना है और यहाँ पे हमें इसको स्टिच करना है। तो जो पट्टी है उसको सही से सेट करके हाफ इंच के गैप पर हमें इसके कॉर्नर पर सिलाई लगा लेनी है। दोनों साइड हमें सिलाई करनी है सेम। अब इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। और इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे। तो ये हमारी पट्टी है वो सीधी हो गई है। अब हमें इसके ऊपर प्रेस कर लेना है ताकि फिनिशिंग अच्छी दिखे। तो मैंने यहाँ पे इसके ऊपर प्रेस कर लिया है, देख सकते हो आप। अब हमें इसके ऊपर वाले पार्ट पे अटैच करना है। तो इसको बिल्कुल सही से सेट करके हमें इसको अटैच करना है। ऊपर वाला पार्ट आगे पीछे ना हो, सेम हमें इसको मार्क करके अटैच करना है। तो देख सकते हो आप, इस तरह से पहले एक पार्ट को स्टिच करना है। तो यहाँ पे हमें बिल्कुल फिनिशिंग से इसको अटैच कर लेना है और यहाँ पे लॉक कर देना है इसको। इसी तरीके से हमें इसके दूसरे पार्ट को अटैच करना है। इसके ऊपर रख के तो इसको बराबर सेट करते हुए हमें यहाँ पे इसको मार्क कर लेना है, या तो या अपने हिसाब से आप इसको स्टिच कर सकते हैं। तो बिल्कुल फिनिशिंग से इसके दूसरे पार्ट को अटैच करना है।
तो इस तरह से हमारे दोनों पार्ट स्टिच हो गए हैं। यहाँ से हमें इसके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर फॉलो करें। देख सकते हो इसका फाइनल लुक कितना प्यारा लग रहा है। अगर आप एक बिगिनर्स है तो आप भी ये ब्लाउज डिज़ाइन ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि लुक भी काफ़ी अच्छा आता है और एकदम परफेक्ट फिटिंग के साथ ये बनता है। तो देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आ रहा है इसका। आप भी ज़रूर ट्राई करें। Thank you so much, bye bye.